नमस्कार दोस्तों, गर्मी हो या सर्दी, अगर खाने में प्रोटीन से भरपूर चने की दाल और वह भी फ्राई की हुई मिल जाए तो खाने का मज़ा दोगुना हो जाता है। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं। मैंने ये 250 ग्राम के करीब चने की दाल ली है और साथ में दो आधे आधे बड़े चम्मच जीरा, दो आधे आधे बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, काला नमक स्वाद के अनुसार, एक चक्रफूल, एक सेंटीमीटर के करीब दालचीनी, एक लौंग, सात आठ काली इलायची, साबुत आधा बड़ा चम्मच गरम मसाला, साबुत धनिया, एक लौंग, चिली फ्लेक्स, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक लाल मिर्च और थोड़ी सी मेथी सूखी हुई लिए। तो आइए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं दाल को तीन चार दफ़ा धो लूँगा ताकि कोई मिट्टी के कण वगैरह हों तो वह अलग हो जाए, या कोई पालिश की हो थोड़ी बहुत तो वह भी अलग हो जाए। उसके बाद हम दो तीन घंटे के लिए इनको पानी में भिगो कर रखेंगे। आप चाहें तो पहले इसे कुकर में गर्म करके उबाल के रख सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल कुदरती तरीके से बना रहा हूँ। उसके बाद प्याज काट लेंगे। साथ में जो हमारे टमाटर थे, टमाटर ताज़ा और लाल होने चाहिए, इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। देखिए कुछ इस तरह, बिल्कुल छोटे हों तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद हम लेते हैं एक कुकर या आप दूसरा पतीला वगैरह कुछ भी ले सकते हैं। इसमें लगभग एक बड़े चम्मच के बराबर मैं सरसों का तेल ले रहा हूँ। उसके बाद डाल देंगे हम इसमें हमारी गली हुई चने की दाल और डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, ये हमारा चक्रफूल, साथ में दालचीनी, लौंग, तेज़पत्ता, साबुत काली मिर्च, साबुत धनिया। धनिया का इस्तेमाल ज़रूर करें दोस्तों। ये बड़ी इलायची, जिसे काली इलायची भी बोलते हैं, इसको हम तोड़कर डाल देंगे ताकि जो इसका अंदर तक का सामान का जूस है, बीज वगैरह का, वह अच्छी तरह से हमारी दालों में मिल जाए। उसके बाद हम डालेंगे इसमें तीन गुना पानी, जितनी हमारी दाल थी उसका तीन गुना। अगर आप पतली दाल पसंद करते हैं तो पानी की मात्रा यहाँ बढ़ा सकते हैं। साथ में डाल देंगे हम आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, देखिए, देखने में कितनी सुंदर लग रही है। उसके बाद हम लगाते हैं इसमें लगभग तीन सीटियाँ, यानी तीन विसल। ज़्यादा सीटियाँ लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले भी दाल को पानी में डालकर गला लिया था। अब लेते हैं हम दूसरा बर्तन, उसमें हम डालेंगे तेल। आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल इस्तेमाल करें दोस्तों, बहुत अच्छा रहता है। और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे देसी घी। उसके बाद जीरा, अजवाइन, एक सूखी हुई लाल मिर्च। लगभग सात आठ सेकंड तक ही हम इसे पकाएंगे धीमी आंच पर। अब हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हमारी प्याज। प्याज बारीक कटी हो तो बहुत ही बेहतर। हल्के हाथों से मिलाते रहेंगे। तीन से चार मिनट तक हम इसे भूनेंगे। उसके बाद डालेंगे चिली फ्लेक्स, ये हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट, ऑर्गेनो। आप चाहें तो इन दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं। ढककर हम पकाते हैं डेढ़ से दो मिनट तक। गैस का वॉल्यूम मैंने मीडियम कर दिया है। गल जाएं अच्छी तरह। इसके बाद हम डालेंगे इसमें हमारी बची हुई जो कश्मीरी लाल मिर्च थी, आधा चम्मच के करीब थी। आप चाहें तो मात्रा बढ़ा सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। कश्मीरी लाल मिर्च हो तो दाल का रंग बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए मसाला देखने में कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही बढ़िया। दोस्तों इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा। ये तड़का हमारा तैयार होने को है। टमाटर डाल देंगे। गैस का वॉल्यूम कम कर दें। ढककर तीन से चार मिनट तक हम इसे पकाएंगे। इधर हमारी गाल दाल देखते हैं दोस्तों, बिल्कुल गल चुकी है। ये देखिए, बिल्कुल मुंह में जाते ही घुलने वाली दाल। और उसके बाद हम डाल देंगे हमारा ये टमाटर प्याज वाला पेस्ट। इसी का तड़का हम लगा रहे हैं। देहात में ज़्यादातर इसी तरह तड़का लगाते हैं दोस्तों।
उसके बाद अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। देखिए कुछ ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। अब डाल देंगे हम गरम मसाला, मेथी। हथेली की सहायता से हम इसका चूर्ण सा बना लेंगे, वह डालेंगे। खुशबू बहुत बढ़ जाती है और हाजमे के लिए तो अति उत्तम होती ही है, आप जानते ही होंगे। हल्का सा मिला दें। उसके बाद इसे ढककर हम एक मिनट तक पकाएंगे, ज़्यादा नहीं। देखिए और दाल हमारी तैयार है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको यह जल्दी से बनने वाली रेसिपी कैसी लगी। आप चावल, चपाती या किसी पराठे वगैरह अन्य के साथ इसका इस्तेमाल करें। मिलते हैं अगली रेसिपी में। Bye bye.